Hello everyone, Welcome to StudyTube तो आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे समान विज्यान का Part 3 जो मैं RRB Group D के लिए मैं अप्लोड कर रहा हूं जितने भी वीडियो है RRB ALP के और Group D के वो मेरे चैनल पे आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगा RRB ALP and Group D 2018 मैं वहाँ पे डाल देता हूं यानि कि उस प्लेलिस्ट में एड़ कर देता हूं तो आज का जो हमारा प्रस्ण है जिसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में लिख कर देना है वो है सौर मंडल का सबसे गर्म ग्रह कौन है Hattest Planet of Solar System मडकरी यानि की बुद्ध, शुक्र यानि की वेनस, मंगल यानि की मार्स, पृत्वी यानि की अर्थ आप देना कमेंट बॉक्स में लिख करके इसका सही सही जबाब देखते हैं कितने लोग इसका सही उत्तर दे पाते हैं पिछली वीडियो में मैंने आपसे ये प्रशन पुचा था, किसी समान ब्यक्ति के रक्त का pH, बलड का pH अस्तर क्या होता है तो ये pH range होता है 7.35 से 7.45 जिन्होंने C आंसर दिया, जिन्होंने कहा 7.4 उनका बिलकुल सही जबाब है अगर बलड का pH 7.8 से जादा हो जाए ठीक है, pH अगर 7.8 से जादा हो जाए या फिर pH 6.8 से कम हो जाए तो व्यक्ति की डेथ हो सकती है next है पाइडिया रोग किस से समंदित है पाइडिया रोग ये मसूरों से समंदित है पाइडिया जब हो जाता है तो मसूरों से बलड आने लगता है दर्द होने लगता है और इसका effect दातों पर पड़ता है Calcium and Phosphorus तो Calcium Phosphate इसका सही जबाब है Ca3, P of 4 का Halt twice, ये Calcium Phosphate का फर्मूला होता है इन में से कौन सा गास बदबुदार पेजल में घुला रहता है तो पेजल में घुला रहता है बदबुदार पेजल में घुला हुआ रहता है Carbon Dioxide CO2 हमारा सही आंसर है अरगन को हम किस में भढ़ते हैं Electric Bulb में भढ़ते हैं ताकि ये Tungustan से reaction ना करे Oxygen के साथ helium का mixture को ले जाता है गोता खोड़ ले जाता है पानी में Oxygen और helium का mixture उसके बाद carbon monoxide कब बनता है जहाँ oxygen sufficient ना हो Oxygen की कमी हो वहाँ हम जलाते हैं कुछ carbonic compound तो बन जाता है carbon monoxide और हम सांस लेते हैं सांस के जरी ये अंदर जाता है हमारे हिमोगलोबिन के साथ मिलकर ये बनाता है Carboxy Hemoglobin जब बनता है तो oxygen का carrying capacity कम हो जाता है यानि कि हिमोगलोबिन oxygen को carry नहीं कर पाता है जिससे हमें सांस लेने में problem होती है इसलिए carbon monoxide एक खतरनाग gas है डेंजर gas है Next है manon netr की काड़े पर नाली इन में से किसके समरूप होती है तो ये आप सभी को पता है I think camera इसका right answer है ये याद रखे कि manon netr में जो image बनता है वो retina पे बनता है और ये कैसा image बनाता है ये बनाता है real और inverted real और inverted बनाता है फिर optic nerves के थुरू ये message जाता है brain के पास फिर brain इसको क्या करता है सीधा कर देता है यानि कि आप ऐसे समझ सकते हैं कि जो image आँख पर बनता है brain उसका ठीक उल्टा समझता है बट पूछे कि कैसा बनता है तो real और inverted बनता है retina पे फियूज में पडियुक्त तार का क्या होता है फियूज में जो तार होता है उसका resistance यानि प्रतिरोध अधिक होता है और melting point कम होता है melting point यानि गलनानक कम होता है और fuse का तार बना होता है lead प्लस tin से यानि की pb प्लस sn next है पौधयो का कौन सा भाग yu मंडल में carbon dioxide ग्रहन करता है तो पतियां पतियां जो pores होते हैं जिसे मैं stromata बोलते हैं इससे क्या होता है carbon dioxide को ग्रहन करता है और oxygen को बाहर निकलता है तो पतियां हमारा सही अंसर है और जर क्या करता है जर जमीन से H2O प्लस यानि की पानी और खनीज लेता है और फिर यह steam के थुरू पतियों तक पहुंचता है इसे ले कर जाता है जाइलम जाइलम टिसू अजब खाना बन कर तयार हो जाता है प्रकास तंसलेशन के द्वारा तब पतियों से पौदे के अन्य भाग हो तक खाना को ले कर जाता है फ्लो एम टिसू नेक्स्ट है मुत्र का पीला रंग यानि की यूरीन का यलो क्रर होता है वो किसके मौजुदगी कारण होता है तो एक पिगमेंट होता है यूरो क्रोम इसके बज़े से और यूरीन का पीएच याद रखे आप 4.8 से 8.4 यानि की इतना पीएच का रेंज होता है अलग-अलग वेक्टियों में अलग-अलग पीएच होता है यूरीन का नेक्स्ट है किस अव्यव से अधिक संख्या में योगी को का निर्मान होता है the answer is कारवन अगर पूछ दें कि कोन सा ऐसा अव्यव है जो हर अमल में मौझूद होता है हर एसिड में मौझूद होता है तो वो है हाइड्रोजन क्योंकि एसिड का फर्मुला ही होता है जो H+, दे दे, अगर hydrogen ना हुआ, तो H+, कौन देगा, इसलिए हर A3 में आपको एक element आपको पक्का मिलेगा, वो है hydrogen, और hydrogen वो element है, जिसके अंदर neutron है ही नहीं, एक मात्र ऐसा element है hydrogen, जिसके पास neutron नहीं है, बाकि सभी के पास होता है neutron, neutron कहा होता है, nucleus के अंदर, परमानों के अंद 10th है, वस्तूओं का आभेशन किसके अस्थनांतरन के फल्सरूप हो गया, जब हम बोलते हैं कोई वस्तूप, plus charge है, किसी वस्तूप, plus charge है, किसी वस्तूप, negative charge है, इसका मत्व यह होता है, कि जिसपे plus charge है, वहां से electron भाग गया, और जिसके पास negative charge है, उसमें electron आ गया, तो electron neutron का आना जाना लगा रहता है, proton कहीं नहीं जाता, neutron कहीं नहीं जाता, वो नाभी के अंदर रहता है, तो कभी आप plus charge देखें, तो यह मत्समझना कि इसमें proton आया है, प्लस charge है, मत्तो electron निकल कर बाहर गया है, तो electron के transfer करण, अस्थन अंदरन के करण ही आवेशित होता है कोई यह word, तो उसका समन्द किस से होता है, प्रकाश से, light से, like, photo cell, photo electric effect, photosynthesis, यह सब, सब क्या है, प्रकाश की जुरत होती है इसमें, प्रकाश से समन्दित है, इसी तरह से अगर जल के बात आये, तो वहाँ एक word आपको hydro यह सब मिल सकता है, जरूरी नहीं है, लेकिन अगर आपक तो वहाँ से, वहाँ पानी से समन्दित कुछ है, तो इसे कहाता है hydro electricity, hydro electricity बहुत उचाई से पानी गिरता है और turbine को गुमाता है, बहुत उचाई से पानी को गिराया जाता है, और turbine को गुमाया जाता है, thermal power में steam turbine को गुमाता है, चाहे वो steam जैसे भी बना हो, पानी के गर्म क पादन कोईले को जलागर किया जाता है नेक्स्ट है जी विज्यान का जनक किसे कहा जाता है अब जी विज्यान का दो पाट होता है एक होता है जन्तु विज्यान और एक होता है वनस्पती विज्यान अब जीवी ज्यान का दो पार्ट जन्तु वी ज्यान वनस्पती वी ज्यान है तो जीवी ज्यान का जो फादर है पिता है जनक है वो है अरस्तु तो वनस्पती वी ज्यान और जन्तु वी ज्यान का भी फादर होना चाहिए जनक का जाना चाहिए लेकिन ऐसा नहीं है जब ही पूझे जी विग्यान का जनक कोन है जनतू विग्यान का जनक कोन है तो आरस्तु को टिक करेंगे और वनस्पती विज्ञान का पूझ दे, बोटनी का पूझ दे, तो हम theofrost को tick करेंगे, ठीक है, यानि कि बोटनी, father of botany पूझे, तो theofrost को, next है, वनस्पती में पानी के अस्थनांतरन के लिए यह कोशिकाय जिम्हदार होती, अभी मैंने जस्ट आपको बताया, जैलम हो इसमें किसकी गतीज उर्जा अधिक है, तो गतीज उर्जा और समवेग में संबंध, RRB, LB के एकजाम में पूझा गया था, तो यह relation होता है, P2 upon 2m kinetic energy बराबर, अब यहां समवेग को बोला एक समान है, तो इसे हम एक समान कर देता है, यानि कि यह constant हो गया, अब kinetic energy पूरा इसका पिंड दरवेमान कम है, तो हलके पिंड की हमारा सही उत्तर होगा, नेक्स्ट है, odometer से मापा जाता है, अगर आप बाइक चलाते हैं, तो वहां आपको यहां पे एक speed device लगा होता है, जो speed बताता है, और यहीं पे लगा होता है एक device जो आपको distance बताता है, जिसमें जहां पे घरसन ज्यादा होगा, वहां पे हम आसानी से चल सकते हैं, जहां पे घरसन कम होगा, वहां पे हम आसानी से नहीं चल सकते हैं, जैसे कीचर हो गया, कीचर में पैट स्लिप करता है, क्योंकि वहां घरसन बल काम नहीं करता है, सही से, सतह जितना ज्यादा smooth होगा, च दीरे दीरे गेंद का speed कम होगा और एक उचाई ऐसा आएगा जहाँ पर वो पोड़ी तरह 0 हो जाएगा उसके बाद वो नीचे आएगा तो जब दीरे दीरे speed कम हो जी कमान negative होता है और जब दीरे दीरे speed बढ़े यानि कि समय के साथ speed बढ़े तो वो जी चाहे A positive होता है तो इस case में रिनात्मक हमारा सही उत्तर है Next है निमनलिकित में से किसने भाप इन जन का अविश्कार किया था तो James Watt ने भाप का अविश्कार किया था Alfred Nobel जिसके समान में Nobel Prize दिया था है इन्होंने अविश्कार किया था Dynamite का Galileo का नाम Telescope के लिए आता है Telescope का अविश्कार इन्होंने किया था गृत्वा कर्शन का नियम इन्होंने दिया गती का नियम इन्होंने दिया Next है 19 निमनलिकित में से किसने Quantum सिधान्त का प्रतिपादन किया Quantum सिधान्त Quantum Theory ये दिया Max Planck ने और Einstein Theory of Relativity और Einstein एक फर्मूला भी दिया था is equal to mc² जिसमें उन्होंने का था कि mass भी energy में convert होती है Brother Ford, J.J. Thompson ये वो पहले scientist है जिन्होंने cathode ray experiment किया था यानि कि इन्होंने ढूडा था cathode ray को cathode ray का discovery किया था J.J. Thompson ने उसके बाद इन्होंने electron का discovery किया J.J. Thompson और J.J. Thompson ही वो scientist है वो पहले scientist है जिन्होंने model दिया था परमानू के सनचना का परमानू सनचना का पहला model J.J. Thompson नहीं दिया था भले ये कोई काम का नहीं रहा, fail हो गया reality से काफी दूर था, कुछ ऐसा नहीं था जिन्होंने इन्होंने जो कहा अपने model में इनका model को कहा जाता था plum pudding plum pudding या फिर watermelon तरबुत जैसा और cathode ray ये negatively charged होता है negatively charged और anod ray positively charged next है global salt का रासाइनिक सुत्र क्या होता है, global salt एक ये अब sodium sulfate देखिए sodium sulfate इसे कहा जाता है salt cake अगर इसमें हम 10 molecule water का add कर दे तो ये हो जाता है global salt जो हमसे पूछा गया है, तो D हमारा सही उत्तर है ये है silicon oxide यानि की sand baloo और ये है zinc oxide इसे कहाता है china white next हमारा सीने बार किसका आयस्क है धातू और उसके आयस्कों का नाम मैं ट्रिक के साथ अपनी वीडियो पर अपलोड कर चुका हूँ आप नीचे description box में जाकर देख सकते है अगर वहाँ न मिले तो channel प्लेइलिस्ट बना हुआ है RRB, ALP and group D 2018 के नाम से वहाँ आपको मिल जाएगा तो सीने बार आयस्क है पारा का, एक ही सीन को बार बार देखने से पारा हाई हो जाता है, ऐसा हम ने उसमें ट्रीक बताया है शीशा का होता है, गैलेन ओर निकल का होता है, मिले राइट तूक है, मिले राइट अलोहा का hematide, manufact 먹nate कई सारे होता है, लेकिन हाँ hematide आप इसको याद रखे hematide वो ओर है आयरन का iron का amount, quantity सबसे ज़्यादा पाया जाता है next एक समतल दर्पन की वक्रता तरिज्या, अब समतल दर्पन तो समतल है पुड़ा flat है, यह curve है ही नहीं, तो इसका वक्रता तरिज्या कहां से आएगा, अगर थोड़ा curve होता, वक्र होता, तो वक्रता तरिज्या होता है, लेकिन फिड़ी वक्रता तरिज्या अगर समतल दर्पन का पूछे है, तो हम यह बोल सकते हैं कि समतल दर्पन वो गोड़ दर्पन है, जिसका radius infinite होता है, अनन्त होता है ठीक है, तो plane mirror is the spherical mirror of infinite radius शोन मत आंसर देना, अनन्त इसका अन्सर होता है, नेक्स्ट है, धूप के चस्मे की power होती है, power का unit होता है, die after, इसे हम capital D so denote करते हैं अब धूप के चस्मे को हम पांते हैं ताकि हमें धूप feel ना हो इसका power नहीं होता, zero power और power का formula क्या होता है 1 upon f, f या meter में put करते हैं, निमने लिखिती में से कौन सा नियम, इस कतन को वैद ठहराता है, कि द्रवे का ना तो स्रीजन किया जा सकता है, और ना ही विनास, ना तो create किया जा सकता है mass को ना ही destroy, ये कहाता है, लेबोजियर ने, लेबोजियर जिसे modern chemistry का father कहा जाता है, इन्हों से दूसरे form में convert हो सकता है next है, आपस में जूरी दो आवेशित वस्तों के बीच, विदुधारा नहीं बहती, यदी वे होती है आपने ओम का नियम बढ़ा है V is equal to I into R, इस ओम के नियम में I is equal to क्या होता है, V upon R ये क्या होता है, ये होता है और जैसे ही, विवाह में अंतर नहीं होगा यानि कि विवाह समान हो गया तो अंतर होगा ही नहीं, तो जो हमारा ये V है ये 0 हो जाएगा, यानि कि current 0 हो जाएगा तो हमारा अंसर हो जाएगा समान विवाह पे धारा प्रभाहित नहीं होती, वैसे ही उश्मा को प्रवाहित होने के लिए उश्मा एक जगह से दूसरे जगह तभी जाती है जब temperature का difference होता है, मान लिजे ये एक rod है, एक conductor है ये hot end है और ये cold end है तो उश्मा का प्रवाह किदर से किदर होगा, उश्मा का प्रवाह होगा hot से cold की तरफ और जब इस दोनों का temperature सेम हो जाएगा, let's say 10 degree Celsius, 10 degree Celsius ये दोनों का दोनों end का ये temperature difference है तभ उश्मा का flow नहीं होगा, यानि heat का flow नहीं होगा, तो धारा को प्रवाहित होने के लिए विभाह में अंतर होना जरूरी है और उश्मा के प्रवाहन के लिए प्रवाहित होने के लिए तापमान में अंतर होना जरूरी है तो ये था आज का वीडियो, वीडियो पसंद आया तो like जरूरी कीजेगा, मैंने जो प्रशन पूछा उसका उत्तर भी आप जरूरी दीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो बिल आइकन दबाईए सब्सक्राइब करने के साथ ही और हमारे नए और लेटिस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पाईए तैंक्यू सो मच